केसर मठला की सगड़ात आधियाठ होतो ते महंजे कश्मीर अर्था तच कारण कश्मीर मधे केसर स उत्पन्न होतो बट माजा हाती हे केसर है केसर फलार है आणि जिते मी सद्ध्या है ते कश्मीर न सुन महाराश्ट्र ची उपर आजधानी नाकपूर अर्था तच ओरेंज सीटी आहे हो तुम्हें खरा एक ले आता जा शहरात ओरेंजे स उत्पन्न होतो त्या शहरात आता केसर सुगता होना रहे तुम्हें माज़ा मागे ही शेती वहुशकता है कि एक छोटे शा रूम मधे नविन टेक्नोलोजी आणि नविन साइन्स हा करनेत अलेली एक केसर शी शेती आहे नाकपूर चा एका युवा कपल ना युवा दांपत्या नहीं शेती के लेली आहे आता ही शेती रेंगी कशी आहे युवा कांचा रोजगार करना कसा मिलना शेत करना रोजगार कसा मिलना बहुया लोकमत चाहा स्पेशल रिपोर्ट न्यू टेकनोलोजी, न्यू साइंस, चार बाय चार ची एक बंद खोली आणि युवा कपल ने ते करुन दाखवलै जाचा कदाची तच कुणी विचार केला असेल या तरुन दामपत्याने चक्क केशर ची शेती फुलवलिये अउग्या पाच महिन्यात केशर शेती चा माध्यमातून या तरुन दामपत्याला तबल आठ लाक रुपए किमती चा दीड ते दोन किलो केशर चे उत्पादन अपेक्षिता हे सद्ध्या दीड महिन्याचा कालावधी अर्धा किलो केशर्चे उत्पादन त्याननी मिलविले आहे यानना भेटा, ही आहे दिव्या आणि हे अक्षे होले एक तरून व प्रयोक्षिल्दाम पत्य दिव्या बैंकर आहे तर अक्षे यानचा स्वतहाचा व्यवसाया हे दोगानना शेतकरी आणि शेतीचा बाप्तित प्रचंड ओड आहे आई बडिलानी जरीही शेती केली असली तरीही आमी आधुनिक जगाची शेती करू असा यानचा ध्येये होता आणि काही तरी नविन करायेचा महणून त्याननी केशर ची शेती करनाचा निरने घेतला मकाई लागले ते कामाला त्याननी इंटरनेट वर केशर शेतीचा प्रयोगाची महिती घेतली त्यानंतर केसर शेती चा बाप्तित अधिक माहिती गोडा करना सुर्वात केली साइफरन फाम है आपला घरात ही करता येत ही संकल्पना समझला नंतर दिव्या आणी अक्षय ने थेट कश्मिर गाठले कश्मिर चा पैंपोर एथे जाउन या संदर्बात अधिक माहिती गेतली आणी सुरूज हाला चांचा केसर फाम चा अप्रतीम प्रयोग पर हमें कुछ और करना था और हमें जगह की बचत भी करनी थी और साथी में हमारे जो रोजमर्रा के काम है र्ड रूटीन वरक है उसी के साथ साथ हमें खेती करनी थी इसलिए हमने यह बहुत सरचिंग के बाद एक से देड़साल के रिसर्च के बाद हमने यह प्रजेक्ट लांच किया हमने यह जो सीड़ है वो hlसारे कश्मीर से लाया है और आउगस्ट लास्ट वीक में हमने इसका plantation किया दो मेने के बाद 30th October को इसका first flowering आया है और अभी already हम harvest कर चुके है flowers और अभी हम यह regular work है हर दो दिन बाद इसमें flowering आती है और December end तक के flowering इसमें रहेगी यह जो भी flowers आप देख पा रहे हैं यह इसमें से ही केसर निकलता है और हमने यहाँ पर पूरे जो यह room है यह 80 square feet का room है कुछ equipment की help लेके हमने यहाँ पर कश्मीर जैसा controlled environment बनाया है और हमने इनका plantation किया है we are expecting कि हम यह छोटे से room में से देड़ किलो के अप्राफ केसर निकाल ले और हमें इसकी जो लागत है जो पहले साल हमें लगी है which is only one time investment जुसमें यह seeds, trays, racks और कुछ equipment है यह totally हमें लगे है 7.5 lakhs के देड़ किलो केसर की कीमत अप्रोक्सिमेटली 8-8 लग के आसपास जाएगी यह seeds मिट्टी में डालने के बाद नेक्स्ट यह से यह 5-7 साल तक हमें उत्पन्न देते रहेगा तो जो भी खर्चा है वो हमें सिप इसी साल लगा है भारता केशर से उत्पादन है थंड राज्य असलेलिया जम्मू कश्मिर मधित सोते केशर ची शेती करेना साथी वाता वरण फार थंड असावा लागता मातरा आता ओरें सिटी अशी ओड़क हसलेलिया अती उष्ण नाक्पुराद देखेल केशर शेती शक्क्य जालिया एरोपोनिक संत्रद्यानाचा मदतीने बंद खोलित केशर लागवडिचा यशस्वी प्रयोग करना तालाए नेमक एरोपोनिक संत्रद्यान भंजे काए ते जानोंग्या गेल्या काही वर्षान मधे शेती साथी एरोपोनिक संत्रद्यान विकसे जालिया या मधे बंद खोली तापमानाला नियंत्रन करून शेती केली जाते या मधे माती किमवा पानेयाचा उपयोग केला जात नाही, कमी विलेत अगदी लाखुन चा उत्पादन मिलून देनार्या या नविया आणी बेगल्या प्रयोगाला एरोपोनिक स्तंत्रद्यार असे महनतार कि वा जो यूट चा प्रोब्लेम आहे कि काय बिजनेस करावा और प्रोफिट कमवावा या सग्यान चा सोलीशन आहे कि आपन है इफिशेंट पद्धती नी जे आपन प्रोड़क्शन घेतो आहे या पद्धती नी जर याचा एजूकेशन तैनना देना ताला आणी तैनना इ बरपूर प्रोड़क्ट साहे इतर बरपूर भाजी पाला कि वा जून कही वस्तु आहे जन्स प्रोड़क्शन आपन एड्रोपोनिक्स अने हाइड्रोपोनिक्स तप निखनी आपन क्यों शक्त आपले घरा मुले तद्न्यांचा महन्यानुसार देशाला दर्वर्शी जेवडी केसरची गरजै त्यातुलनेत केवल 20 टक्के उत्पादनच आपले देशात घेतला जाता उर्वरित केशर हे बाहेरून मागविले जाते मात्रा आता एरोपोनिक्स तंत्र ज्यानाचा मदतीने घरातल्या घराताच शंभर टक्के शुद्ध केशरची लागवड केली जाव शक्ते आणि त्यातुन लाखो रुपयांचा नफा यूवा वेवसाईक आणि शेतकर्यान नाही मिलू शक्तो बिधर बातिल शेती व शेतकरी हे दोनी अडचनी ताहेत बिधर बातिल पीकान ना कधी उश्नवातावरनाचा फटका बस्तो तर कधी अवकाली पावसा मुले उभ्या पीकानची नासाडी होते त्या मुल शेतकरी अनेगदा आत्मात्या सार्ख तोकाच पावलू चलताथ मातर शेतीला जोडधन्दा महनुन आचे तरुण वो खोतकरू शेतकरी शेताथ नवनविन प्रयोग करताथ आणि अनेगदा त्यानना य शही मिलते त्यातलाचा एक नवा प्रयोग त्या मुले संत्रा नगरीत केसर पिकवन्याचा आखा नभीन प्रयोग खरच कवतुक अस्पदा है सुर्भीशिर पूरकर नाकपूर लोकमत